उन्होंने मुसलमान का टिकट राज्यसभा में काटा अशफाक करीम साहब का। दो सीट उनको रिपीट होना था, एक मनोज झा जी का, एक अशफाक करीम साहब का। तो मनोज झा का तो उन्होंने रिपीट किया, लेकिन अशफाक करीम साहब का काट दिया। ना तो bihar के लिए अच्छा है, ना मुसलमान के लिए अच्छा है। राज्यसभा में काट दिया, अब लोकसभा में काट दिया। तो मुसलमान अगर अपने डैमेज को कंट्रोल नहीं करेगा, ये लोकसभा वाला वो तो करेंगे नहीं, आरजेडी उन्होंने तो काटा है। अगर वो डैमेज को कंट्रोल नहीं करेगा तो आने वाले विधानसभा में क्या होगा कि मुसलमान का एक तरफे से और टिकट काटेंगे। इसलिए मुसलमान को चाहिए कि इंडिया गठबंधन को तो जिताए bihar में, लेकिन इनके दो अपने सीट को हरा दे, एक मीसा भारती को हरा देना चाहिए और दूसरा रोहिणी आचार्य को हरा देना चाहिए, ताकि इनको सबक मिल सके कि आप मुसलमान को डैमेज कर रहे हो, जब अपना डैमेज होता है तो क्या दुख होता है। चांसेस ये है कि इंडिया का गवर्नमेंट बन सकता है, इंडिया अलायंस का।
इस वक्त मैं bihar की राजधानी patna में मौजूद हूं और मेरे साथ अल आयशा फाउंडेशन के चेयरमैन मौजूद हैं, वरिष्ठ congress के नेता हैं और इनसे मैं जानने की पूरी कोशिश करूंगी कि bihar की राजनीति में क्या कुछ बदलाव हुआ है और आने वाले वक्त में सरकार किसकी बनेगी और मुसलमानों के साथ आरजेडी का क्या हिसाब किताब है, क्योंकि लेखा जोखा के लिए बेबाकी से अपनी बात रखने वाले congress के वरिष्ठ नेता यानी साजिद मलिक साहब से मैं जानने की कोशिश करूंगी, क्योंकि बेबाकी के लिए ही जाने जाते हैं साजिद मलिक साहब, चाहे कौम की बात हो, कौम की भलाई हो, समाज की बात हो, समाज की समस्या हो, तमाम मुद्दों पर बेबाकी से अपने सवाल और जवाबात करते हैं। तो सबसे पहले साजिद मलिक साहब, newswin पर आपका स्वागत है।
Thank you.
जी साजिद मलिक साहब, पहला सवाल यही होगा कि इस बार आरजेडी द्वारा लगातार छह टिकट काट दी गई है, उस पर क्या कहेंगे आज?
नहीं, आरजेडी ने लोकसभा में छः नहीं चार टिकट काटा, ठीक है, एक राज्यसभा में।
दो राज्यसभा में,
हाँ, पहले इसने उन्होंने मुसलमान का टिकट राज्यसभा में काटा अशफाक करीम साहब का। दो सीट उनको रिपीट होना था, एक मनोज झा जी का, एक अशफाक करीम साहब का। तो मनोज झा का तो उन्होंने रिपीट किया, लेकिन अशफाक करीम साहब का काट दिया। तो अगर आपने अशफाक करीम साहब का काटा तो उनकी जगह किसी दूसरे मुस्लिम को देना चाहिए, लेकिन उन्होंने मुसलमान को नहीं दिया। उन्होंने उसकी जगह हरियाणा से संजय यादव को ला करके दिया। और वो उन्होंने ऐसा इसलिए किया, उनके दिमाग में है कि मुसलमान भाजपा के डर से हमको वोट देगा, हम इनको राज्यसभा दें ना दें, लोकसभा में टिकट दें ना दें, जितना टिकट चाहें काट दें, ये खौफ से हमको वोट देगा। तो ये कहीं से ना मुसलमान के लिए अच्छा है, ना bihar के विकास के लिए अच्छा है, क्योंकि bihar की आबादी का उन्नीस परसेंट मुसलमान है bihar में। तो अगर आप bihar का विकास करना चाहते हो और ये उन्नीस परसेंट पहले से बहुत पिछड़ा हुआ है, तो इसको जब आगे बढ़ाओगे, जब इसका विकास करोगे, तब bihar का विकास हो सकता है।
इसको आप और पीछे ले जाओगे तो bihar का तो विकास होगा नहीं। तो ये ना तो bihar के लिए अच्छा है ना मुसलमान के लिए अच्छा है, तो ये अच्छी बात नहीं है। तो अब क्या है कि इन्होंने पहले राज्यसभा में काट दिया, अब लोकसभा में काट दिया। तो मुसलमान अगर अपने डैमेज को कंट्रोल नहीं करेगा, ये लोकसभा वाला वो तो करेंगे नहीं, आरजेडी उन्होंने तो काटा है, अगर वो डैमेज को कंट्रोल नहीं करेगा तो आने वाले विधानसभा में क्या होगा कि मुसलमान का एक तरफे से और टिकट काटेंगे, क्योंकि इनका मनोबल तो बढ़ जाएगा कि हम राज्यसभा काटा तो मुसलमान डर के दिया, लोकसभा काटा तो भी डर के दिया, तो अब इनका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत हाई हो जाएगा। तो उसका नुकसान, बड़ा नुकसान मुसलमानों का विधानसभा में भी होगा।
तो इसके लिए मुसलमान को क्या एक्शन लेना चाहिए?
इसके लिए मुसलमान को चाहिए कि इंडिया गठबंधन को तो जिताए bihar में, लेकिन इनके दो अपने सीट को हरा दे, एक मीसा भारती को हरा देना चाहिए और दूसरा रोहिणी आचार्य को हरा देना चाहिए, ताकि इनको सबक मिल सके कि आप मुसलमान को डैमेज कर रहे हो, जब अपना डैमेज होता है तो क्या दुख होता है। इसलिए इन दोनों को जरूर हरा देना चाहिए। बाकी इंडिया गठबंधन को सपोर्ट करो, लेकिन इन दोनों को हराओ अगर अपना डैमेज कंट्रोल करना चाहते हो तब। ये चार डैमेज के आप उनको दो डैमेज करोगे वो आपका चार भारी पड़ेगा उस पर। तो इसलिए इनको इन दोनों सीट पर मुसलमान को का के हराना चाहिए कि आपको वोट नहीं देंगे क्योंकि आपने हमारा चार सीट काटा, पहले राज्यसभा काटा, तो आप मुसलमान को डरा के वोट लोगे, इसलिए इन दोनों को हम लोग तो वोट देंगे ही नहीं, हराने का काम करेंगे।
बिल्कुल, अगर मुसलमानों का सवाल ये होता है कि हम लोगों को राजनीति में कमज़ोर करने की कोशिश क्या आरजेडी कर रही है, तो क्या जवाब है?
बिल्कुल कर रही भाई, आरजेडी कर रही है ना, ये तो अंडरस्टूड है। राज्यसभा काट करके, ठीक है, अशफाक करीम साहब किसी वजह से आपको सूट ना कर रहे हो तो दूसरे मुसलमान को आप राज्यसभा दे सकते थे ना, तो आपने तो दिया नहीं। आप उसकी जगह संजय यादव को हरियाणा से ला करके दिया,
तो बाहरी को क्यों लाया गया?
गलत है ना। बाहरी को भी लाया गया वो भी गलत है, मुसलमान का टिकट काट करके दूसरे मुसलमान को नहीं दिया वो भी गलत है। दूसरी चीज यह है कि लोकसभा में दो मुसलमान लड़ा रहे हो, आपका यादव छह लड़ रहा है, जबकि यादव चौदह परसेंट है, मुसलमान उन्नीस परसेंट है, तो उन्नीस परसेंट पर आप उसको दो लड़ाओगे और चौदह परसेंट पर आप छह लड़ोगे। ये
सभी रैली में tejashwiyada हो या क्या नाम है उनका लालू यादव, दोनों ने मंच पर यही कहा था दावे के साथ कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। अब ये लाइन कहाँ चली गई?
तो ये तो झूठा दावा है ना, ये तो झूठा दावा है, सबके सामने आ गया, आपके भी सामने आ गया, जनता भी देख रही है कि ये सारी गोलीबाजी था। सच्चाई अगर होता तो उनको, मुसलमान को उनका सीट तो देते आप, आपने तो मुसलमान का सीट एक तरफे से काट दिया। अब सहनी जो जिनका दो परसेंट वोट है उनको आप तीन सीट दे रहे हो, आज जिसका उन्नीस परसेंट मुसलमान का वोट है उसको दो सीट दे रहे हो, तो क्या मतलब आप मुसलमान को बिल्कुल डैमेज कर देना चाहते हो ना। तो ये तो अच्छी बात नहीं। तो हम अपना डैमेज कंट्रोल करेंगे, यही रास्ता है कि आपकी मीसा भारती को हम हरवा दें, क्या करके हरवा दें, और रोहिणी आचार्य को हरवा दें, तो हमारा डैमेज कंट्रोल हो जाएगा। अगर हमने ये गलती नहीं किया, हराएं, अगर नहीं हराएंगे तो हमारा डैमेज कंट्रोल नहीं होगा। इसलिए मुसलमान जरूर हरा देगा दोनों को।
एकदम दावे के साथ
मुझे तो लगता है कि बिल्कुल अब उसको ज़रूरत है भाई, अगर नहीं होशियार हुईएगा तो अच्छी बात नहीं है, फिर bihar का विकास कैसे होगा बताइए।
मुसलमानों को होशियार होने की ज़रूरत है।
आप उन्नीस परसेंट को आप पीछे ले जा करके bihar का विकास कर लोगे तो सब बातें हवा हवाई है ना। फिर bihar का अगर विकास चाहते हो, इतनी बड़ी आबादी, उन्नीस परसेंट आबादी, तो उसको आपको प्रोजेक्ट करना होगा। वो पहले से पिछड़ा हुआ है, उसको आपको आगे बढ़ाना होगा, उसको और पीछे ले जा रहे हो आप।
तो इसके लिए क्या एजेंडा, सर जरा पास आइए, इसके लिए क्या एजेंडा सेट किया जा सकता है?
एजेंडा का मतलब सीधा सीधी ये है कि आप उनको हर जगह उनके पॉपुलेशन के हिसाब से उनको शेयर दो, चाहे वो एमएलसी का मामला हो, चाहे राज्यसभा का मामला है, चाहे असेंबली का मामला हो, चाहे संगठन का मामला है, उसको रखो। अब आप ऐसे सोचिए ना कि लालू जी के बाद राबड़ी जी चीफ मिनिस्टर, राबड़ी जी के बाद डिप्टी चीफ मिनिस्टर तेजस्वी जी, बारी सिद्दीकी क्यों नहीं
यहाँ भी परिवारवाद है,
है ना? तो आप तो मुसलमान को एकदम बैकफुट पर लेके जा रहे हो ना। बारी सिद्दीकी क्यों नहीं? आप खाली बताइए ऐसे, आपके परिवार को ढोने के लिए मुसलमान है क्या? मुसलमान आपके परिवार को ढोने के लिए नहीं, नहीं bihar के विकास के लिए वो आगे है, आपके परिवार को थोड़ी ढोने के लिए है आगे।
क्यों आरजेडी को ऐसा क्यों लगता है कि bjp के नाम पर मुसलमानों को डराया जाए, वोट एक तरफा आरजेडी को ही मिलेगा?
वो उनको इसलिए लगता है ना कि वो एक्सपेरिमेंट करके देखा ना, राज्यसभा एक्सपेरिमेंट करके देखा तो आप रोड पर आए नहीं, हंगामा बहुत किया नहीं, तो उनका मनोबल बड़ा हो गया कि हमने राज्यसभा काट दिया अपने हिसाब से, मुसलमान का काट के हरियाणा से यादव को लाया तो मुसलमानों ने कुछ किया नहीं, उनकी हिम्मत बढ़ गई। तो फिर लोकसभा में भी जो है, और मैं उसी वक्त से बोल रहा था कि अगर मुसलमान इसके लिए अगर नहीं समझेगा तो नुकसान होगा लोकसभा में। मैं उसी वक्त से बोल रहा था कि लोकसभा में भी एक तरफा टिकट काटेंगे, तो वो नुकसान हो गया। अब यह है कि अगर आप इस डैमेज को कंट्रोल अभी नहीं करोगे तो विधानसभा में बड़ा नुकसान हो जाएगा। फिर इनका तो मनोबल ऊंचा हो जाएगा, अरे दे ना दे, दो सीट दे, पाँच सीट दे, कोई मैटर नहीं करता, मुसलमान डर से वोट देगा। इसलिए डैमेज को कंट्रोल करना तमाम मुसलमान की जिम्मेदारी है, मीसा भारती को हरा करके और रोहिणी आचार्य को हरा कर करके।
और ये भी माना जाता है कि मुसलमानों को राजनीति में आगे बढ़ने का मौका नहीं दिया जाता है, चाहे वो कितने भी काबिल मुसलमान लीडर हो, ऐसा क्यों?
इनको पीछे रखना चाहते हैं ना, इनको पिछड़ा बना के रखना चाहते हैं। जब आपको पिछड़ा बना के रखेंगे तब आप उनके यस मन रहिएगा ना। जब आप प्रोजेक्ट होएगा तो उनके यस मन तो नहीं रहिएगा, आपकी अपनी सोच होगी, अपना फैसला होगा, आप स्ट्रांग होंगे, bihar का विकास होगा, ये सारी चीज़ें हैं। तो आपको इतना पिछड़ा कर देना चाहते हैं कि आप उनके ज़बान से बोलिए, उनके आंख से देखिए, ये सारी चीज़ें।
यानी डमी का बना दिया
हाँ बस बिल्कुल बिल्कुल, आपको वो डमी बना के रखना चाहते हैं।
तो मुसलमानों को चाहिए कि वो डमी ना बने।
बिल्कुल नहीं बनना चाहिए, बिल्कुल नहीं बनना चाहिए। अब देखिए, अब तो मुसलमान काफ़ी पढ़ करके यूपीएससी में देखिए बड़ा अच्छा रिजल्ट आ रहा है, चालीस से पचास, इस बार इक्यावन है।
तो मुसलमान को भी समझ में आ रहा है कि लोग हमको सिर्फ इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद हमारा कोई रोल नहीं है। वोट के लिए इस्तेमाल किया, हमारे मसले से उनका कोई लेना देना नहीं, हमारे एजुकेशन से कोई लेना देना नहीं, हमारे रोज़गार से कोई लेना देना नहीं, हमको आगे बढ़ाने से कोई लेना देना नहीं।
इसलिए आत्मनिर्भर होने लगे,
हाँ, इसलिए मुसलमान आत्मनिर्भर होने लगे। आत्मनिर्भर हो रहा है मुसलमान,
चाहे यूपीएससी में हो या फिर किसी और फील्ड में।
यूपीएससी हो, बीपीएससी हो, सब जगह मुसलमान आत्मनिर्भर कर रहा है अपने आप को कि नहीं, बहुत इन लोगों ने हमसे गुलामी करवा लिया, अब नहीं, अब हमको आत्मनिर्भर बनना है।
अच्छा, अब सरकार की अगर बात की जाए, जो माहौल देखा जा रहा है ग्राउंड पे देखें या इंटरनल जो भी चीज़ें चल रही है, उसमें क्या अंदाज़ा लग रहा है कि 2024 में यानी इसी साल 4 जून को सरकार किसकी बन सकती है?
देखिए, हमें लगता है कि चूँकि भाजपा के ख़िलाफ़, एनडीए के ख़िलाफ़ लोगों में विरोध बहुत है। वो विरोध का कारण क्या है? एक तो रोज़गार, रोज़गार बहुत बड़ी चीज़ होती है, तो रोज़गार लोगों से छिन गया जो भारत सरकार से मिलता था, तो एक बड़ा कारण। दूसरा बड़ा कारण है महंगाई। हर चीज़ इतनी महंगी हो गई है कि लोग परेशान हैं। तो ये दोनों कारण को अगर आप मिक्स करिएगा तो समझिए कि बड़ा डैमेज है। छोटा डैमेज नहीं, बड़ा डैमेज नहीं। अगर आपके पॉकेट में पैसा है, चीज़ें महंगी भी मिलती है तो आपके लिए फील नहीं होता है। पैसा पॉकेट में ना हो और चीज़ और महंगी हो जाए तो वो तो बैलेंस करना मुश्किल होता है। इसलिए लोगों में विरोध बहुत है गवर्नमेंट के ख़िलाफ़। तो मुझे लगता है कि
इसी साल 4 जून को सरकार किसकी बन सकती है?
देखिए, हमें लगता है कि चूँकि भाजपा के ख़िलाफ़, एनडीए के ख़िलाफ़ लोगों में विरोध बहुत है। वो विरोध का कारण क्या है? एक तो रोज़गार, रोज़गार बहुत बड़ी चीज़ होती है, तो रोज़गार लोगों से छिन गया जो भारत सरकार से मिलता था, तो एक बड़ा कारण। दूसरा बड़ा कारण है महंगाई। हर चीज़ इतनी महंगी हो गई है कि लोग परेशान हैं। तो ये दोनों कारण को अगर आप मिक्स करिएगा तो समझिए कि बड़ा डैमेज है। छोटा डैमेज नहीं, बड़ा डैमेज नहीं। अगर आपके पॉकेट में पैसा है, चीज़ें महंगी भी मिलती है तो आपके लिए फील नहीं होता है। पैसा पॉकेट में ना हो और चीज़ और महंगी हो जाए तो वो तो बैलेंस करना मुश्किल होता है। इसलिए लोगों में विरोध बहुत है गवर्नमेंट के ख़िलाफ़। तो मुझे लगता है कि मुझे नहीं लग रहा है, चूँकि लोगों में विरोध बहुत है, लोग खुल के बोल भी रहे हैं, बहुत लोग वोटर साइलेंट भी हैं। फिर वोट का जो परसेंटेज आप देख रही हैं कहीं ना कहीं कम हो रहा है, ये कहीं ना कहीं bjp का नुकसान है, हाँ, ख़तरा है मेरे हिसाब से।
खतरा मंडराने,
सकते bihar का असर होगा और उससे बड़ा महाराष्ट्र का असर होगा। महाराष्ट्र से उनको बड़ा नुकसान होगा, bihar से बड़ा नुकसान होगा, यूपी में भी नुकसान होगा और राजस्थान में भी होगा, चूँकि राजस्थान में भी सारी सीट उन्हीं के पास है, तो सब जगह से मिला जुला करके नुकसान होना है।
यानी अगर देखा जाए तो रिजल्ट यही होगा कि सरकार इस बार नहीं बनने वाली है, अंदाज़ा लग।
मुझे नहीं लगता है, हाँ, मुझे नहीं लगता है कि सरकार एनडीए की बनेगी। उनका 400 का जो दावा है वो कहीं ना कहीं डर है।
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, सबका साथ सबका विकास, ये सारे जो नारा है ना वो धरातल पर नजर नहीं आए किसी को। अब सिर्फ एक नारा है 400 पार, लेकिन जब मैं 400 पार पर जब ग्राउंड पर सवाल पूछती हूँ तो आम जनता का कहना है कि 150 से 200 पार, उससे आगे नहीं पार।
हाँ, तो एक बात बताइए, अगर वो 400 पार कहते हैं तो मुझे तो नहीं समझ में आता कि देश की जनता को वोट करना है ना, वो बताएगी ना कि 400 पार होगा कि नहीं, या ना तो congress बताएगी ना मोदी जी बताएंगे, कोई नहीं बताएगा, ये तो जनता बताएगी। हम ये कह रहे कि 400 पार होगा, हम कह दें ये कि congress का इंडिया अलायंस को 400 हो जाएगा, तो गलत बात तो, तो जनता को तय करना होता है।
सरकार बनने से पहले ये कैसे कहा जा सकता है कि आपकी सीट कितनी आ सकती है, ये अंदाज़ा आपने कैसे लगाया?
बिल्कुल नहीं कहा जा सकता। वही तो मैंने कहा कि ये जनता का फैसला होता है, जनता की सोच है ना कि क्या करेगी, हम कैसे कह सकते, कोई भी नहीं कह सकता है। वो जो कहता है मेरे ख्याल से वो अच्छी बात नहीं है।
अच्छी बात नहीं है, ओवर कॉन्फिडेंस है।
हाँ, नहीं, किसी को नहीं कहना चाहिए, जनता तय करेगी ना, जनता तय करेगी, वो तो उस दिन रिजल्ट आएगा तो पता लग जाएगा।
चलिए, साजिद मलिक साहब का बेबाकी से जवाब मुझे मिल चुका है। उन्होंने यही कहा कि रोहिणी आचार्य हो या फिर मीसा भारती हो, दोनों को हराना ही ज़रूरी है। वो इसलिए कि जिस तरीके से 5 टिकट काट दिए गए हैं, 4 लोकसभा टिकट और एक राज्यसभा टिकट काट दी गई, जिसकी वजह से मुसलमानों में आक्रोश देखा जा रहा है। लेकिन इसको डैमेज कंट्रोल का नाम इसलिए दिया गया है ताकि मुसलमान भी सतर्क हो, सावधान हो। क्या राजनीति में मुसलमानों को सिर्फ दरी बिछाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है या सिर्फ ये कह सकते हैं उसे डमी बनाकर इस्तेमाल किया जाता है? और मैंने एक सवाल और भी पूछा कि मुसलमानों को राजनीति में कमज़ोर करने की क्या ये साजिश है? तो साजिद मलिक साहब ने कहा कि हाँ साजिश है, लेकिन आपको मजबूती के साथ, दावेदारी के साथ, अपनी हिस्सेदारी के साथ मैदान में उतरना होगा और डंके की चोट पर आपको जवाब देना होगा। और राज आरजेडी को ये ना लगे कि bjp से डरकर वोट जो मुसलमान हैं वो आपको ही करे, बल्कि नोटा एक ऐसा ऑप्शन है जहां आप अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर सकते हैं अगर कोई प्रत्याशी आपको पसंद नहीं आता है। और आने वाले वक्त में यानी 4 जून को हो सकता है सरकार बदल सकती है, ये इशारा साफ जाहिर हो रहा है। हालांकि कई बार साजिद मलिक साहब, अब मैंने कई सवाल आपसे पूछे हैं, जब आपने बताया है उसका ऑप्शन मुझे नया बिल्कुल साफ सुथरा रिजल्ट सामने आया है, ये मैं आप पर यकीन कर सकती हूँ।
हाँ, नहीं, देखिए, उनको जो लॉस हो रहा है ना, चूँकि महाराष्ट्र, bihar और सब जगह से, सब चूँकि पूरा सीट उन्हीं के पास है ना। अब मान लिया कि राजस्थान में वो 5 सीट भी हार रहे हैं तो उनका लॉस है ना, चूँकि पूरी सीट उनके है। गुजरात में अगर वो 5 सीट हारते हैं तो उनका लॉस है हर हाल में। मध्य प्रदेश में आइए, congress को 1 सीट है, अगर वहाँ भी 5 हारते 7 हारते तो उनको लॉस है। इस तरह हर जगह उनको लॉस ही होगा। और चूँकि पब्लिक में रोष है इस बात का, ये दो चीज़ को अगर वो किए ठीक रहते ना तो इतना नुकसान उनका नहीं होता। एक तो जो रोज़गार चला गया वो बहुत बड़ा इशू है। युवा पूछता है ना कि हम पढ़ रहे हैं तो हमें रोज़गार क्यों नहीं मिलेगा, तो वो एक बड़ा हाँ, तो वो एक बड़ा इशू है।
15 लाख भी नहीं भूले अभी तक।
दूसरा, आपका जो प्राइस, जो खास करके ये डोमेस्टिक चीज़ें है, जो रोज़ के खाने की चीज़ें, उसका प्राइस कम से कम कंट्रोल में रहता, उसका प्राइस भी बहुत अप है, तो औरतों को किचन में बहुत परेशानी होती है उसकी वजह से।
सबसे ज़्यादा महंगा गैस सिलेंडर।
हाँ, तो वो वही मैं कह रहा हूँ ना कि डोमेस्टिक चीज़ें जो भी है जिसका सीधे किचन पर असर पड़ता है, वो सारी चीज़ें बहुत महंगी है। तो ये दो बड़ा इशू है जिसकी वजह से एनडीए को नुकसान होगा। हाँ, नुकसान होगा।
चलिए 4 जून का रिजल्ट हम लोग इंतज़ार करेंगे। हो सकता है सरकार बदल जाए, इंडिया अलायंस की सरकार बन सकती है, लेकिन अब ये ज़रूरी है जानना कि जिस तरीके से आरजेडी नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही है मुसलमानों को टिकट काट कर, और साजिद मलिक साहब ने कहा था दो, आज से दो महीने पहले कि अगर लोकसभा का एक्सपेरिमेंट, राज्यसभा का एक्सपेरिमेंट किया गया है टिकट काटने के बाद, तो लोकसभा का भी एक्सपेरिमेंट हुआ और वो सच साबित हुआ कि चार टिकट लोकसभा से काट दिए गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया साजिद मलिक साहब।